देखिए, आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे इस नए voter ID card के बारे में। देखिए, पहले क्या होता था कि आपको कुछ इस तरीके से voter ID card मिलते थे, जिसमें कि ना ही कोई QR कोड होता था और ना ही वो Aadhaar card से लिंक होता था, जिससे कि क्या होता है कि चुनाव के वक्त बहुत ही ज़्यादा फ्रॉड होते थे, यानी कि ये कहें कि चुनाव के वक्त बहुत ही धांधली हो जाता था। इसी सब बात को मद्देनजर रखते हुए गवर्नमेंट ने एक नया voter ID card लाई है। इसमें क्या होगा कि आपको QR कोड भी रहेंगे और साथ ही ये Aadhaar card से लिंक भी रहेगा, जिससे कि क्या होगा कि बहुत ही कम फ्रॉड होंगे। देखिए, पहले क्या होता था कि एक ही बंदा कई सारे voter ID card बनवा करके वहाँ पर कई सारे वोट दे देते थे, लेकिन अब ये नए voter ID card अगर Aadhaar card से लिंक होगा तो यहाँ पर क्या होगा कि फ्रॉड होने का बहुत ही कम चांस होगा, यानी कि ये कहें कि चुनाव के वक्त बहुत ही कम धांधली होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम आपको नए वोटर आईडी के बारे में संपूर्ण एवं विस्तृत जानकारी देंगे। इसके लिए आखिर आवेदन कैसे करना है, इसके लिए आखिर कब से आवेदन होगा, आखिर इसके क्या-क्या लाभ होंगे, यानी कि अगर आप नए voter ID card बनवाते हैं तो यहाँ पर इससे आपको क्या-क्या लाभ होंगे वो भी हम आपको बताएंगे। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ घाटा उनको होगा जो लोग बहुत ही ज़्यादा फ्रॉड करते हैं। यहाँ पर क्या होगा कि आम लोग को इससे बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा, यानी कि देखिए उसी को घाटा होगा जो लोग भी फ्रॉड करते हैं। इसलिए आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, नए voter ID card बनवाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है वो समझिए। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर नए voter ID card बनवाने के लिए आपको voter ID card को Aadhaar card से लिंक करवाना है। अब ये समझिए कि आखिर voter ID card बनवाने के लिए यहाँ पर क्या करना होगा, Aadhaar card से लिंक करवाना होगा अपने voter ID card को। तो आखिर हम Aadhaar card को voter ID card में लिंक कैसे करेंगे वो यहाँ पर आप समझिए। यहाँ पर हुआ क्या है कि अभी ऑलरेडी बहुत सारे राज्य में, यानी कि कुछ कुछ राज्य में मतलब कि क्या किया गया है कि Aadhaar card से, मतलब कि देखिए सबसे पहले कहाँ किया गया वो समझ लीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं कि झारखंड में सबसे पहले क्या किया गया है कि voter ID card में Aadhaar card को लिंक किया जा रहा है। लेकिन अभी क्या हुआ है कि चुनाव आयोग ने अभी क्या किया कि चुनाव आयोग ने एक अगस्त से एक अभियान चलाई है, जिसके जरिए अभी भारत के सभी राज्यों में, यानी कि एक अगस्त, एक अगस्त से भारत के सभी राज्यों में क्या किया जाएगा कि मतलब कि voter ID card में Aadhaar card को लिंक किया जाएगा। उन्होंने दो तरीका बताया है, वो दो तरीका कौन कौन सा है आप समझिए। उन्होंने दो तरीका में पहला तरीका बताया हेल्पलाइन नंबर है कि आप हेल्पलाइन नंबर से भी कर सकते हैं या तो फिर ऑनलाइन भी कर सकते हैं। देखिए हम आपको दोनों तरीका बताने वाले हैं। तो सबसे पहले चलते हैं पहले तरीका की ओर। पहले तरीका है कि आप ऑनलाइन अगर करना चाहते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है एक वेबसाइट डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ पर आपको दिखाते हैं। तो आपको इस वाले वेबसाइट पर जाना है। देखिए W W A dot N V S P dot in वाले इस वाले वेबसाइट पर आपको जाना है और वहाँ पर आपको वो नए voter ID card में Aadhaar card को लिंक कर लेना है। अगर आप नहीं जानते इस तरीके से, यानी कि इस वाले वेबसाइट पर आप नहीं जा पाएंगे, यानी कि आप मोबाइल को उतने अच्छे जानकार नहीं है, तो आप किसी भी साइबर कैंप में जा करके इस तरीके से उनको बोलेंगे कि इस वाले वेबसाइट पर जा करके मेरा क्या कर दीजिए कि नए आधार मतलब कि नए voter ID card को Aadhaar card से लिंक कर दीजिए, तो वो लोग वहाँ पर क्या कर देंगे, लिंक कर देंगे। दूसरा एक सिंपल सा तरीका है कि अगर आपके पास स्मार्टफोन नहीं है तो यहाँ पर आप कॉल करके भी जुड़वा सकते हैं। देखिए यहाँ पर नंबर बताया गया, पहला नंबर है एक छः छः, आप नोट कर लेंगे। पहला नंबर एक छः छः पर कॉल करके आप मतलब कि अपने voter ID card में Aadhaar card को लिंक करवा सकते हैं। और दूसरा नंबर दिया गया है five one five one nine six nine, इस तरीके से नंबर दिया गया। ये दो नंबर जारी किया गया है जिसके जरिए आप क्या कर सकते हैं कि नए voter ID card में Aadhaar card को लिंक करवा सकते हैं। तो यहाँ पर आप इस तरीके से क्या करवा सकते हैं, आप लिंक करवा सकते हैं। या अब ये समझते हैं कि जब आप नए voter id card बनवाएंगे तो आपको इससे क्या-क्या फ़ायदे होने वाला है वो समझिए। देखिए, सबसे पहले नंबर फ़ायदे की बात करें तो यहाँ पर क्या किया गया कि अब आप सत्रह वर्ष में ही क्या करवा सकते हैं कि voter id card के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पर अगर आपकी उम्र एक अप्रैल दो हज़ार बाईस को अगर वर्ष पूर चुका है तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, पहले क्या होता था कि आपकी उम्र अट्ठारह वर्ष हो जाता था, उसके बाद ही आप voter id card के लिए अप्लाई कर सकते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अगर आपकी उम्र सत्रह वर्ष हो चुका है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि एक अप्रैल दो हज़ार बाईस को अगर आपकी उम्र सत्रह वर्ष हो चुका है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब समझते हैं दूसरा फायदा। देखिए, दूसरे फायदे में आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है QR कोड। इस तरीके से एक QR कोड मिलता है। ये QR कोड बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर यूजफुल हो जाता है। देखिए, कभी-कभी क्या होता है कि आपको किसी बंदे को क्या होता है कि आपको डिटेल्स देना होता है, यानी कि किसी आप फॉर्म वगैरह अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर आपको डिटेल्स देना होता है। तो वहाँ पर अगर आप डिटेल्स देते हैं तो यहाँ पर वो लोग क्या करेंगे, QR कोड जैसे ही स्कैन करेंगे तो उसके पास सारे डिटेल्स ऑलरेडी चल जाएंगे, यानी QR कोड सिर्फ और सिर्फ उन्हें स्कैन करना है, उसके पास वो डिटेल्स चला गया है। और अगला देखेंगे तो अगर आपके पास ये नए voter id card है तो इसके तहत आप बहुत सारे गवर्नमेंट स्कीम में जुड़ सकते हैं, जैसे कि अटल पेंशन हो गया, बहुत सारे गवर्नमेंट स्कीम होता है जिसमें आप जुड़ सकते हैं। एक और सबसे बड़ा यहाँ पर आप फायदे देखेंगे तो आप वृद्धा पेंशन के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए क्या होता है कि voter id card में अगर आपकी उम्र साठ प्लस होता है तभी आप इसके लिए मतलब कि वृद्धा पेंशन के लिए आप अप्लाई कर पाते हैं। तो इसके जरिए आप वृद्धा पेंशन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास ये नए voter id card है तो इसका उपयोग आप पहचान पत्र के रूप में भी कर सकते हैं। जिस तरीके से आप Aadhaar card को उपयोग करते हैं पहचान पत्र के रूप में, उसी तरीके से आप इसका भी पहचान पत्र के भी में रूप में भी यूज कर सकते हैं। इसमें क्या क्या फायदे आप देख लीजिए, शुरू से हम आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर QR कोड मिल गया है। दूसरा आप देखेंगे तो इस तरह से आप गवर्नमेंट स्कीम में जुड़ सकते हैं। अगला देखेंगे तो आप वृद्धा पेंशन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए इसका उपयोग आप पहचान पत्र के भी रूप में कर सकते हैं, यानी कि इसमें आपको बहुत ज़्यादा ही फायदे हो जाते हैं। एक और बड़ा फायदा कि इसके इस मतलब इस वाले नए voter id card के लिए अगर आपकी उम्र सत्रह वर्ष है उसी समय से आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अब ये समझते हैं कि इसके लिए आप आवेदन कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पर अगर आप उड़ीसा से, यानी कि भारत के एक राज्य, अगर आप उड़ीसा से हैं तो यहाँ पर आप एक अगस्त दो हज़ार बाईस से आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए यानी कि नए voter id card बनवाने के लिए आप आवेदन एक अगस्त दो हज़ार बाईस से करवा सकते हैं अगर आप उड़ीसा से हैं तो। यहाँ पर क्या है कि सबसे पहले उड़ीसा में ही मतलब कि यहाँ पर नए voter id card को बनाने का शुरुआत किया गया है। उसके अगर आप यहाँ पर भारत के किसी अन्य राज्य से होंगे तो यहाँ पर क्या है कि इसके लिए आवेदन बहुत ही जल्द लाया जाएगा। देखिए अगर आप उड़ीसा से हैं तो उसके लिए आवेदन एक अगस्त दो हज़ार बाईस से हो गया है, लेकिन भारत के अन्य राज्यों में अभी क्या है कि बहुत ही लेट चल रहा है, यानी कि हो सके तो अभी एक मतलब कि दो हज़ार बाईस आने से पहले ही इसके लिए आवेदन शुरू हो जाए। तो अभी क्या है कि भारत के बहुत सारे राज्य में अभी बाकी है, लेकिन उड़ीसा में अभी एक अगस्त दो हज़ार बाईस से एक अगस्त दो हज़ार बाईस से इसके लिए आवेदन शुरू हो चुका है। देखिए यहाँ पर आपको मन में ये भी सवाल उठ रहा होगा कि जो मेरा पहले से जो voter id card बना हुआ है उसका मान्यता खत्म हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ऐसा नहीं है, जो आपका जो पुराना voter id card है उसका मान्यता रहेगा, लेकिन अब जो नए voter id card बन रहा है तो यहाँ पर आपको जो पुराने voter id card वाले हैं वो भी उसको भी यहाँ पर क्या है कि नए voter id card को बनवाना है। देखिए यहाँ पर कोई भी अभी अपडेट नहीं आया है जिसमें यह बोला गया कि पुराने voter id card की मान्यता को रद्द किया जाएगा। हो सके कि बाद में कोई अपडेट आए, यानी कि कोई सूचना है जिसके जरिए ये बोला जाएगा कि अब सभी को नए voter id card बनाया जाए। देखिए ऐसा हो सकता है, लेकिन अभी ऐसा नहीं हुआ है, यानी कि अभी क्या है कि इन पुराने voter id card का अभी मान्यता है, लेकिन बाद में ऐसा हो सकता है जबकि जब यहाँ पर क्या हो कि नए voter id card बनाना शुरू हो जाएंगे तो यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि जो ये जो पुराने voter id card है उसका जो मान्यता है वो खत्म कर दिया जाए। लेकिन अभी क्या है कि पुराने जो जो अभी क्या है कि अभी जो नए voter id card है अभी उसको बनना शुरू नहीं हुआ है। बहुत ही जल्द भारत के मतलब देखिए भारत के छत्तीसगढ़ में तो शुरू हो चुका है, लेकिन बहुत ही जल्द भारत के अन्य राज्यों में भी शुरू हो जाएगा। ये 2022 से पहले, 2023 से पहले क्या होगा कि ये शुरू हो जाएगा। तो उम्मीद है कि ये सब बातें आपको समझ में आया होगा। तो मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।